हेलो फ्रेंड्स, maths problem के अंदर आपका स्वागत है। आज आपके साथ में एक नई प्रॉब्लम के साथ में मैं हाजिर हूँ। लीजिए हम आज की नई प्रॉब्लम्स को सोल्व करते हैं। ये एक एल्जेब्रिक क्वेश्चन है और इस एल्जेब्रिक क्वेश्चन में हल्का सा चेंज कर दिया जाए तो उस क्वेश्चन को आप कैसे सोल्व करेंगे। क्वेश्चन देखिए, if x plus one upon sixteen x equal to four, then find the value of 16x square plus 1 upon 16x square. Question को अगर देखा जाए तो क्विकली अगर देखें तो बहुत इजी लगता है, लेकिन जैसे हम सोल्व करने बैठते हैं तो उसके अंदर एक बार हमारा पेन रुक जाएगा, हमें सोचने को मजबूर करेगा। करिए, कैसे करेंगे, लगाओ माइंड। चलिए मैं बताता हूँ। X plus one upon sixteen x equal to four, हम क्या करें कि मल्टीप्लाइंग four on both sides, हम दो ही तरफ पहले फोर से मल्टीप्लाई कर लें तो आपके ये क्या बन जाएगा, four x plus one upon four x equal to sixteen. बिल्कुल ठीक है, मेरे हिसाब से अब तो अपन क्लू पे आ चुके हैं। अब आप क्या करेंगे, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स, तो ये आपके क्या बन गया, four x plus one upon four x whole square, इधर सिक्सटीन का होल स्क्वायर। मालूम है आपको स्क्वायर आपको करना आता है, फोर एक्स स्क्वायर, चलो पहले टू लिख दें, अलग अलग ही करें, multiply four x one upon four x और plus one upon sixteen x square. देखिए यहाँ फिर गड़बड़ हो जाएगी भी, सिक्सटीन चाहिए ना, ये हो जाएगा, और उधर आपके क्या हो गया सिक्सटीन का two fifty six, sixteen का स्क्वायर होता है। बस अब आपके देख पास में आपके जो रिजल्ट है वो आ चुका है, आप देख लो। ये sixteen x square plus two plus one upon sixteen x square equal to two fifty six. आप एक काम करें, इस टू को उधर शिफ्ट कर दें तो आपको जो रिजल्ट चाहिए था वो आ गया है। Sixteen x square plus one upon sixteen x square equal to two fifty four, दो माइनस कर लें तो ये आपके इसकी वैल्यू आ जाएगी। मेरे हिसाब से आपको ये समझ में आ गया होगा। वो हर बार यहाँ पर कुछ न कुछ चेंज करता है, तो हमें ध्यान रखना होगा कि इसमें हल्का सा चेंज किया तो हमें भी हल्का सा चेंज करना पड़ेगा, कुछ एक्स्ट्रा माइंड लगाना पड़ेगा। तो ये एक्स्ट्रा माइंड अपन ने यहाँ पे लगाया ताकि इसको फोर से किया, इसको फोर से किया तो ये फोर हो गया और यह सिक्सटीन हो गया। बस अब कोई दिक्कत नहीं, आराम से कर सकते हैं, है ना इजी तरीका। तो इस तरीके के जो ट्रिकी एल्जेब्रिक क्वेश्चंस बनते हैं, एल्जेब्रिक प्रॉब्लम्स, हम उनको इजी वे में सॉल्व कर सकते हैं। आ गया समझ में? यस।
टेलीग्राम पर CMPC चैनल को अभी ज्वाइन करें और पाएं महत्वपूर्ण पीडीएफ और महत्वपूर्ण सूचनाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।
अन्य वीडियो देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।